नमस्कार कहानी गोल्ड में आद सुनिये मृदुला सिनाजी की लिखी कहानी दत्तक पिता एक माह पुर्वे ही हरिद्वारे स्थित एक विद्धा अश्रम चे उसके नाम पत्र आया था उसके पिता महिंद्र सिंग के बिमार होने की सूचना थी वीज़ पर पड़े उस पत्र को जबता बुलट बलट कर देखता एक एक शब्द से पिता के स्थिती का अनुमान लगाता बेचैन हो उटता था सिधार्थ चैन भी उसी पत्र से मिलता था अम्मा नहीं रही अंतिम समय भी वह उन्हें अपना मुन ही दिखा सका ऐसी क्या व्यस्तता थी और क्या अम्मा की सेवा उसकी कारे सूची में नहीं आनी चाहिए थी मानो कागश के उस पन्ने चित्रितों वह छोटा सा आंगन चूले के सामने बैठी अम्मा खटिया पर अम्मा के साथ गुंती बैठी तीनों बहने बच्चों की धमा चौकडी से खटिया की एक रसी क्या खुलती बाबुजी की स्थिती ऐसी मानो उनके हिर्दय का कोई तार खुल जाता था ये सारे द्रिश्य उसकी आखों के आगे रूड हो गए सिद्धू कितनी बार कहा खटिया पर मत कुदो ये भी तूट गई तो क्या जमीन पर सोएगा सक्त हातों से बेटे का हाथ पकड़ खटिया से उतारना और अपनी मुलायम हथेली से मूंच की रसी को सहलाते जाना ये क्रम चलता रहता था अपनी मास्ट्री की छोटी कमाई बड़ी मुश्किल से बचाई रकम से खरीदी साइकिल के एक एक पार्ट पूर्जे का भी उन्हें उतना ही ध्यान रहता जितना अपने बच्चे का सारी स्मृतियां सजी हो उठी थी सिध्धार्थ ने बच्पन में पढ़ा था सुख में दुख के स्मृतियां फूल दुख में सुख के स्मृतियां शूल पर इन दिनों सिध्धार्थ के मन मन्थन में उन पंक्तियों की अर्थवत्ता गड़म गड़ होने लगी थी अगले दो महीने बाद ही तो सिद्धार्थ की साथवी वर्ष गांठ आने वाली थी अचानक आगत की कलपना उतनी सुखद नहीं लग रही थी जितने विगत जिन्दिगी के शुरवाती तीस वर्षों के स्मृति में खो जाना अपनी जमीन वा अपनों से साथ समंदर दूर होकर उसके जोली में आई थी उपलब्धिया ही उपलब्धिया अमेरिका के अर्थ जगत में हर आने वाला साल उसके लिए नया किर्थिमान लाने वाला रहा था तभी तो वा आगे और आगे देखता रहा पीछे मुड़कर देखने में रुकना जो पड़ता समय देना पड़ता सिद्धार्थ के पास रुकने थमने का समय कहा था आगे देखने में उसके न कदम रुके न दृष्टी पर अचानक साठ के पास पहुचते-पहुचते क्या हो गया उसे न्यूई यॉर्क में बिताए रेस के अवल घुडे के तीस वर्षे जिन्दगी नामे से कत्रा था पीछे के उतने ही समय के हर मोड पर पाउ रखता उसके जोड घटाओं में उलशता गया सिध्धार्थ अब जल्दी भी क्या थी धन, वैभव और शोहरत तो इतना कमा लिया कि आने वाली साथ पेड़ियां बैटकर खाएं तो भी समापना हो इसलिए तो उस जमीन से जुड़े लोगों को उसे इर्शा होने लगी थी पर कहा है आने वाली पेड़ियां बेटा, बेटी, नाती, पोते कोई तो नहीं है उसके साथ आसपास उनके लिए अलग-अलग आलिशान बंगले सिधाट नहीं बनवा कर दिये सब अपने अपने में व्यस्त शायद इसलिए उसे तीस वर्ष पीछे छूटे स्वजनों के सानिद्य और इस पर्ष के स्मृतियां सुखद लगने लगी थी सुनीता, श्यामला और सुजाता एक बड़ी और दो छोटी बेहनों के साथ लड़ना जगणना रूटना मनाना अम्मा के आचल में छुपकर बैठना एक ही रजाई में पिता जी के संपुण परिवार का समा जाना ये स्मृतियां सहलाने अवश्य लगी थी पर सुकून तो पिता के कंधों पर या उंगली पकड़ चलने की याद में ही मिलने लगा था अथा आनंद अंजाने अंचा है सुहारजेत समृधियों के नीचे दबे अपने को ढून निकालने के धुनसवार हो गई वह कौन है? किसका है? किसने जन दिया? किसने दिया नाम? उसके बढ़ते कद काठी वह कदमों के साथ किसकी कामनाएं बल्वती होती रही? उसका खानदान कौन है? दादा पर दादा कौन थे वे लोग? उसके उस दुनिया को कहां फर्क पड़ा? उसके दादा अपनी इलाके के बड़े धर्मात्मा थे इलाके के कुख्यात डाकू ही होते तो क्या? किसी ने कभी पूछा नहीं, जाना नहीं वहां तो सिध्धार्थ नात सिंग भी नहीं मात रैसिन सिंग की पहचान बनी स्वयम मिस्टर सिंग ने बनाई वह पहचान उनकी अर्जिस संपत्ती स्वयम उसे ही कहां अपनी खबर रही? 25 से 50 वर्ष गधे की उम्रड होता रहा बोज आयू के छठे दशक में जोड घटाव में उलजना है पैत्रिक परंपरा वा नाम के संपत्ती के स्वात के लिए उसकी जिवा तरसने लगी अपने भुजबल और बुद्धीबल पर कभी उसे गर्व ववश्य होता था पर इन दुनों वा उन हथेलियों को उनकी कच्ची अवस्था में सहलाने वाले उंगलियों में डाल कर थोड़ी देर ही सही सुस्ताना चाहता था और उसके अंदर यह चाह इतनी उतकट वबलवती हो उठी कि उसने अचानक भारत के लिए प्लेन टिकट मंगवा लिया सरला को भी नहीं बताया वैसे भी सरला अपनी दुनिया में मस्त थी तभी तो अकेला बिल्कुल अकेला हो गया था सिध्धार्थ और पिता का दर्शन करने अंतिम बार सही उनके इस पर्ष से अपने को तर करने के उद्देश से ही भारत के लिए चल पड़ा था न्यू यॉर्क से तेरा घंटे की यात्रा तेरा सेकिंड में पिता के पास पहुशने को आतुर सिध्धार्थ को यात्रा के दौरान एक युग बिटने का एसास हो रहा था अंतर रास्टी हवाई अड़े पर बाहर खड़े सैकडो लोगों की इंतजार करती निगाहे शीशे से अपने स्वजनों को हीर रही थी और नयन मिल जाने पर दोनों उर से आनन्दा तीरेक के इशारे हो जा रहे थे उनमें किनी दो नयनों का निशाना सध्धार्ट नहीं बना उसकी आँखे नम हो आई जटके से बाहर निकल धर्ती से एक चुटकी मिट्टी उठा कर सिर से क्या लगाई मानो गंगा के जल में डुपकी लगाली हो शरीर और मन शान्थ हो उठा चारो और नजरे फेरी पंद्र वर्षों में कितना कुछ बदल गया था एयरपोर्ट पर टैक्सी बुक करवाई और एयरपोर्ट से सीधा हरिद्वार के लिए रवाना हो गया रास्ते में दिल्ली का विस्तार फिर हरिद्वार पहुचते पहुचते अपने देश के बदलते हुए द्रिष्ट देख आनन्दित होता रहा आश्रम पहुच कर भी विवस्तापक के कमरे में इंतिजार करने का सबर कहा था उसे खोशता ढूंटता वह उसी कमरे की निरिक्षण कर रहे डॉक्टर और विवस्तापक की उपस्थिती की परवा किये बगेर वह पुकार बैठा बाबुजी सधा हुआ बाण मानो प्रति दिन धनुष से निकल लक्ष भेदन का अभ्यास रहा हो चिकित्सक और विवस्तापक हत्प्रब रह गए मैं हूं सिध्धार्थ आपका बेठा बाबुजी मैं हूँ आपका सिध्धु मैं आगया बाबुजी बेताप सिध्धार्थ ने पिता को अपने अंक में भरकर कान के पास मुह ले जाकर आवाज दी और जैसे पिछले दो सब्ता से बेजान पड़ी उस काया में चिकित सकने कोई पावर्फुल इंजेक्शन लगाया हो कहां हो सिद्धू आ गये तुम बड़ी देर बेटे को अपने पाश में लपेटने के लिए छट पटाती बाहों को थाम उन पर सिर रगड़ता फफक पड़ा सिद्धार्थ बेजान पड़ी हथेलियों को अपने सारे अंगों पर फेडने लगा द्रेश को अपने में भरती आंखे भराई उन नैनों को भी भरते ज़रते रहने के इलचसी पड़ गई थी उस आश्रम में पड़े व्रिद्ध जन उन्हें रीतने कहां देते थे उन छड उनमें छलकाय आसू में आनंद के अंगीनत कर थे सिद्धू सिर पर लंबे बाल लंबी सफेद दाढ़ी बड़ी हुई बेतरतीब मुच्छों के बीच चुपे पोपले मुख से निखली पुकार की अनुगूंज से आश्रम का प्रांगड गुंजाय मान हो गया सर्वत्र वही चर्चा पसर गई सुनते सुनाते व्रिद्धों को लग रहा था जैसे उनकी अपनी कोई संतान उनसे मिलने आ गई हो दोनों एक दूसरे के इस बर्ष से स्वस्थ होते गए बहुत दिनों बाद उस संस्था में आनंद का मौसम उत्रा था पांच बर्ष पूर्व सुजाता की अंतिम चिठ्थी अमेरिका पहुची थी उसने लिखा था भाईया अम्मा नहीं रही तुम्हारा नाम रट्ती रट्ती चल बसी अब पिताजी अकेले रह गए उन्हें अपने पास रखने के लिए हम तीनों बेहनों में होड लगी है पर तुम तो जानते हो वे कैसे हटी है बेटियों के घर जाना उन्हें किसी कीमत पर मंजूर नहीं अब हम क्या करें तुम एक बार तो आजाओ कहां आपाया था सिध्धार्थ ना चिठी न पत्री न डॉलर कुछ भी तो नहीं भेश पाया था सरला कैसी है वह क्यों नहीं आई सोनू और मोनू कैसे है कैसी है मोनू की जर्मन बीबी कितने सवाल और उन सवालों के उत्तर में प्रतिक्षित निगाहों मानों चीर प्रती चारत रही हो तब ही तो सिध्धार्थ के उत्तरस्वन पुलाक उठती थी सिध्धार्थ भी रिडमुक्थ होना चाहता था बचपन में हजारों सवाल पूछे थे अपने बाबुजी से आश्रम वासियों के देखते देखते वृद की स्वेक्षा मिर्त्यू वरण का संकल्प शैने शैने समाप्त हो गया उन अस्सी वर्षे नजरों में जीने की आस के साथ एक नई शक्ती का पुनरजनम हो गया सिधार्थ को उनके मुख से अपनी बाल क्रेणा के वर्णन सुन अथा आनंद की प्राप्ती हो रही थी उन प्रसंगों के वर्णन में डूप की लगाते उसे अपने विशाल कद के लगुतम होने की कोई परवा भी नहीं थी आश्रम की सूखी रोटी दाल और बिना मिर्च मसाले वाले सबजी के रस में डूबे रहना जमीन पर बैठना तख्त पर लेटना गर्मी की तपेश कुछ भी तो अटपटा नहीं लग रहा था अमेरिका में विताए लंबे समय में कठिंतम शम से भी उसके बदन पर कभी एक बोंद पसीना नहीं निकला मई मास में पसीने से तरबतर उसका शरीर मानो वर्षों बाद सावन की फुहार से भीगा हो तीस वर्षय जीवन की शान शौकत अतियाराम देह रहन सहन आत्मियता बटोडने और आत्मसात करने में कहीं से भी आड़े नहीं आ रहा था अपने पिता की स्मरण शक्ती पर उसे अवश्य आश्चरे हो रहा था वा भी तो बाप बना हुआ है उसे कहां याद है अपने पुत्र का बच्पन कदाचित इसलिए भी कि बच्चे उसके कंधों और गोद में नहीं भले हर की पौड़ी पर पिता को बेठा कर सैम गंगा में डूपकी लगा रहा था सिधार्थ पिता अपलक उसे निहार रहे थे पानी में उत्रे बिना ही मंतर हो रहा था उनका सिधार्थ को पानी के अंदर कुछ शड़बीत गए वे चिल लाए कोई है निकालो मेरे बच्चे को मेरा बेटा मेरा बच्चा गंगा में खड़े लोग अपने हाथ पर फेक कर किसी डूपते बच्चे को ढूणने लगे गंगा का निर्मल तिवरजल प्रवा एक शड़ के लिए भैगरस्थ हो रुग गया थम गया तभी सिधार्थ का सेर बाहर आया मिल गया मेरा बेटा वह रहा ए गंगा मैया तेरा लाख लाख शुक्रिया चल इधरा सफेद बालों वाले व्रिध बच्चा को देख सनार्थियों की हसी फूट गई एक नजर व्रिध पिता के विहस्ते मुख पर डाल सब के सब गंगा में डुपकी लगाने लगे कुछ पल तो बीते थे सिध्धार्थ के पिता ने न जाने कितनी मनौतिया मान ली सिध्धार्थ उनके पास आकर बैठ गया उसके सिर पर हाथ फेड़ते पिता ने कहा अब मुझे यूं डराया मत कर पुत्र के सिर का पानी पोश्ते हुए पिता का हाथ पीट पर आ गया बाई और एक छोटा सा गढधा हाथ रुग गया याद है तुम्हें तुम्हारी पीट पर एक बड़ा सा घा हुग गया था दर्द से कितना रोते चिलाते थे तुम छै महीने तक डॉक्टर वैद्य हकीमों का इलाद चला गाव ठीक ही न हो तुम्हारी मा तुम्हें हरिद्वार ले आई गंगा में डूपकी लगवा कर मनौती मानी एक महीने बाद ही घाव भर गया था तुम जब डूपकी लगा कर बाहर नहीं निकले मैं घबरा ही गया मुझे पता नहीं तुम्हारी मानी मनौती उतारी या नहीं मुझे डर लग रहा था कि अधि उसने मनौती ना उतारी होगी तो कहीं गंगा मैया उनकी ठकी नजरों से धार बह चली बाबुजी यह क्या आखिर गंगा तुमा है ना अपने वच्चों की भूल को छमा कर ही देती होंगी गंगा में डूपकी लगा कर मुझे भी मा के इस पर्ष का एहसास होता है तभी तो पंदर दिनों में सुबह शाम यहा आता हूँ दूपकर बैठा रहता हूँ मानौ मा के आचल में पिता के कंधे पर से रखकर फफ़क पड़ा था सिधार्थ बहुत याद करती थी तुम्हारी मा मरने से पुर्व एक बार तुम्हारे शरीर पर हाथ फेडने की तमन्ना साथ लेती चली गई तुम्हारी मा भी गंगा की तरह निश्चल्व पवित्र थी सामने प्रवाह मैं उस निश्चल्धारा में अपना शरीर डुबोने के लिए खूद पड़ा सिधार्थ उस दिन मंदिर के प्रांगण में संस्था के सब लोग बैठे थे उची तौसर पाकर उसने अपनी चाहत की चादर पसार दी मैं बाबू जी को अपने साथ ले जाऊंगा अकस्मात एक चुपी पसार आई ऐसा भी नहीं कि उस संस्था में आकर कोई वृद्ध अपने घर वापस नहीं लोटा हो संस्था के 20 वर्षे जिंदगी में ऐसे लोगों की संख्या भले ही एक दो रही पर थी तो उन्हें ले जाने वाले उनके बच्चे या सगे संबंधी रहे थे पर सिध्धार्थ का क्या रिष्टा था उस वृद्ध से उन्हें विश्वास हो गया कि संस्था वाले उन्हें सिध्धार्थ के साथ नहीं जाने देंगे आधी रात तक करवटे वदलते रहे सिध्धार्थ ने पूछा क्या हुआ बाबुजी तबियत तो ठीक है इस्थित प्रग्य हरी किशोर सिंग का पांच वर्ष पुराना अतीत लोट आया था मैं तुम्हारा बाप नहीं हूँ मेना लाग लपेट के बोल गए सिद्धार तेक अप्राधी बालकी भाती धर्रा गया क्यूँ? मुझसे अब क्या भूलो गई बाबुजी दरसल मैं अब आप से अलग होना नहीं चाहता और मेरा अमेरिका लोटना भी जरूरी होगा मैं आपको अपना अरजित नाम धाम भी दिखाना चाहता हूँ पर आप न जाना चाहें तो मैं हरी किशोर सिंग भी कहां फसे आकर एक फकड की जिंदगी आंत समय में रिष्टों के जाल में फसकर रह गए उनके साथ पूद के पाउँ पालने में दिखते हैं कहावत चरितार्थ हुई थी बचपन से ही माबाब भाई बेहन किसी से लगाव नहीं पुत्र के लक्षन करम देखकर पंद्र सोला वर्ष की अवस्था में ही पिता ने शादी के बंधन में वानना चाहा था जिस घोडे पर दुल्हा बनकर बैठाया गया घोडे की रास दूसरी और मोड़कर चाबुक मारी घोडे ने दुल्हन के दरवाजे पर जाने की दिशा क्या बदली हरी किशोर जी के भी जीवन की दिशा बदल गई आज यहां कल वहां लुकते छुपते भागते दोडते भारत मा को बंधन हीन कराने का जुनून उनके जैसे हजारों पुत्रों के त्याग बलिदान से भारत मा सोतंद्र हुई अनेक संस्थाएं देश समाज की रचना में लग गई हरी किशोर सिंग भी एक राष्टवादी संस्था के सदस से बन गए पारिवारिक मोह माया से दूर बहुत दूर आसकती का स्वाध ही नहीं चढ़ा प्रोड़ा अवस्था भी कट गई योवन प्रोड़ा वस्था तो बिना सहारे के भी कट जाते हैं बचपन और बुढ़ापे को सहारे की अवशक्ता होती है और ये दोनों अवस्थाएं ही एक दूसरे का सहारा होती है जब उन्हें सहारे की अवशक्ता पड़ी इस समाज में भी एक नई संस्कृती ने जर्म ले लिया था विद्धा श्रमों की संख्या इस देश में भी बढ़ने लगी भागते दोडते ठक चुके थे हरीकिशोर सिंग 75 की आयु में उनके शरीर को मात्र सुस्ताने की आवशक्ता पड़ी थी अपने कमरे के साथ ही महिंद्र सिंग द्वारा बहाई माया मोह की सरीता में डूबने उत्राने लगे सुर्सरी के किनारे बैट कर लौकिक जीवन में डूबते गए महेंद्र सिंग अपने पुत्र मुह में ऐसे जक्डे थे कि सारा वाता वरण मोह पाश में बन गया था देन रात अपने मित्र को सुनते सुनते हरी किशोर जी को आसकती के स्वात का चसका क्या लगा डू भी गए इतना कि दोनों में कोई अंतर ही नहीं रहा दोनों के कतकाठी रूप रंकी सामिता देखकर संस्था वाले कहा करते थे दोनों जुड़वा भाई ही लगते हैं क्या पता हिंदी फिल्मों की तरह बच्पन में बिछुड कर बुढ़ापे में मिले हूँ महिंद्र सिंग के मृत्यू के बाद इसका अंदाजा लोगों को लगा दोनों के हिदय और प्राण भी एक हो गए थे एक जुड़वा भाई की तरह एक के बिमार होने पर दूसरा भी बिमार होता है हरी किशोर जी ने भी मृत्यू को वरण करने की ठान ली सिध्धार्थ के आने पर भी उसका मोभंग नहीं होने दिया जहां सिध्धार्थ को अपने पिता के सानिध्य से त्रिप्ते मिल रही थी वही हरी किशोर सिंग भी चलते चलते ही सही पुत्र सानिध्य का स्वाध चक लेना चाहते थे त्रिप्थ हो रहे थे दोनों एक जाने दूसरा अन जाने अपने सिरहाने से एक डायरी निकाल कर सिध्धार्थ को देते हुए उन्होंने सक्त शब्दों में कहा यह है तुम्हारे पिता की डायरी इसके हर पन्ने पर तुम अंकित हो यह डायरी मेरे लिए गीता है रामायन है तुम्हारे पिता ही क्रिश्ण अर्दस्रत हो गए मेरे लिए तु पकड़ो पढ़ो उल्टो तो मेरी और क्या टक टकी लगाए देख रहे हो मेरे चहरे में नहीं अपने पनमे भीगी जिड़की एक आग्याकारी पुत्र की भूमिका निभाता सिध्धार्थ डायरी के पन्ने पलटनी लगा उस जरजर निश्प्रान काया को सहारा देकर उठाते बैठाते सेवा शुशुशा से उसमें जान फूग दे एक बार भी सिध्धार्थ को पाप बदल जाने का शक नहीं हुआ था पूरी डायरी पढ़ लेने के बाद तो और भी निश्चित लग रहा था कि उस दैन अंदिनी को जीने भोगने वाला उसके सामने बैठा व्यक्ती ही तो था सच है कि बालक व्रिद्धे एक समान हो जाते हैं दो नवजार शिष्णों का भी अंतर कहां दृष्टी गोचर होता है चोर ग्री में बदले बच्चे को भी जच्चा अपनी कोह का जाया समझ शिदै से लगाती है निस्तनपान कराती है उसके क्रंदन पर भी उसकी छाती में दर्द उठता ही है पिता के अंतरंग को ही अपना असली बाब समझ एक प्रसूती मा की भूमिका निभाते चिद्धार्थ को आश्रम के वस्थापक ने भी कहां छेड़ा कहां रोका उस आश्रम के एक सदसिकी जान बिना दवादारू के जो लोट आई थी संस्था वालों को पता था कि पाँच वर्षों से हरी किशोर जी और महिंदर सिंग साथ रहते रहते एकाकार हो गए थे मात्र पंद्र दिन पुरू हुई महेंद्र सिंग जी की मृत्यु के उपरांत हरी किशोर जी ने इच्छा मृत्य को वरण करने का निश्चे कर लिया था अन्य जल छोड़ चुके थे सिध्धार्थ ने कुछ दिन देर की होती तो शायद हरी किशोर जी के शरीर में अपने पिता की आत्मा का दर्शन और इस पर्श नहीं कर पाता भारत आकर भी प्यासा ही लोटना पड़ता उसे हरी किशोर सिंग का विनीत वादसल उभर पड़ा सिध्धार्थ अपने पुत्र जन्म और उसके लालन पालन के समय भी तुझे पिता की याद नहीं आई अकसर ऐसा होता नहीं है स्वैम बाप बनकर हर नौजवान अपने पिता को अवश्य याद करता है पर तुम्हें तुम्हें मैं क्या बताऊं कितना तडबता था तुम्हारा बाप तुम्हारे लिए सिध्धार्थ के पिता की तडब जीवन थो आई थी हरी किशोर जी की वाड़ी में सिध्धार्थ को सिर रहकर रोने के लिए जांग मिल गई थी बिलख बिलख कर रोया था सिध्धार्थ स्वैम परित्यक्त बाप जो था मृत बाप की याद में घुल मिल गया था बेटा से विलगाओ का दर्द पंद्रवर्षपूर उसने पिता को देखा था सुजाता कि शादी में अंतेम बारव भारत आया था तब उसने अम्मा बाबुजी से अमेरिका चलने का बड़ा आग्रह किया था वे नहीं माने थे बिसलपूर के दो कमरे के घर और उस खानदानी जगे के लोगों का मूँ वे नहीं त्याग पाये थे पांच वर्ष पूरु तक कभी पिता जी श्यामला सुनीता तो कभी सुजाता की शिठी पहुचती रही थी शायद पत्रों का निर्यात करते करते स्वजन भी धग गए थे रिष्टे तो अदान प्रदान से जीवित रहते हैं महीना भर संग साथ रहकर भी उसकी प्यास बुझी नहीं थी बढ़ती गई थी तभी तो उसने पिता को अपने साथ ले जाने का प्रस्ताव रखा था प्रस्ताव के उप्रांत संस्था वालों के लिए वे फिर से हरी किशोर सिंग थे महिंद्र सिंग नहीं सिध्धार्थ की चाहत इतनी प्रबल और सुभाविक थी की किसी से औस्विकार करते बन नहीं रहा था उस पर अविश्वास का भी सवाल कहा था सवाल मात्र परंपरा का था परंपरा से जुड़े कानूनी प्रावधान का था शायद अप तक किसी को ऐसी आवशकता नहीं पड़ी थी सिध्धार्थ की अवशक्ता पर 80 वर्षिय हरी किशोर जी को उन्हें सौपने की चर्चा चल पड़ी थी कानून का अध्यन किया गया अंत में जीत सिध्धार्थ की चाहत की हुई उसने एक नई संस्कृती का प्रथम बीज डाला था आश्रम से विदा देते हुए अस्सी हारे ठके इस्त्री पुरुष समवेत मोक्स्वर में सिध्धार्थ को आशिश दे रहे थे अकांशा दफन की उस शम्शान भूमी में अचानक एक ख्वाहिश अंकुरित हुई थी काश हमें भी कोई यहां से ले जाता अंतिम सास लेने के लिए बच्चों की किलकारियों से गुंशता आंगन होता कानों में पढ़ते गीता के श्लोक स्वजनों के रुदनस्वर में सराबोर होते अंतिम यात्रा के लिए अपने हाथों पले पुसे कंधे होते इधर और भी नजाने क्या-क्या मांग रहा था वह आकान शांकुर उधर न्यूयोर्क के लिए उडान भरते हवाई जहाज की गती के साथ हरी किशोर जी की बची हुई जिंदगी में भी एक नया उफान आया उन्हें आकाश मिला तो सिध्धार्द को जमीन दत्तक ही सही पिता तो मिला चंदपल ही सही नन्य पड़ाओ पर छां तो मिलेगी अभी आप सुन रहे थे मृदुला सिनहा जी की लिखी कहानी दत्तक पिता